नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. जीवन में सफलता पाने के लिए हमारे ऊपर भगवान सूर्य की कृपा का होना बहुत जरूरी है। जिस व्यक्ति को सूर्य देव का आशीर्वाद मिल जाए उसे दुनिया के सारे सुख, सारे वैभव आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। इसीलिए आज हम बात करेंगे कैसे आप भगवान सूर्य की कृपा प्राप्त कर सकते हैं, जिससे कि आपके जीवन में जो कष्ट हैं, परेशानी है, रोग हैं, बीमारियां हैं, वो सब दूर हो और आपके जीवन में सुख बढ़े, मान सम्मान, धन, वैभव सब कुछ प्राप्त हो। साथ ही बताएंगे आज का दिन आपके लिए कैसा बीतेगा, क्या कहती है आपकी राशि, और आज के उपाय में होगा आपके लिए एक बहुत खास ही उपाय और आपके सवाल भी लेंगे। तो जल्दी से शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। सबसे पहले बात पंचांग की। 7 जून 2023 दिन बुधवार, आषाढ़ मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, चतुर्थी तिथि रहेगी रात को नौ बजकर पचास मिनट तक, फिर पंचमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा रात को नौ बजकर दो मिनट तक, फिर श्रवण नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य वृष राशि में विराजमान हैं। आज विजय मुहूर्त का समय होगा दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट से तीन बजकर पैंतीस मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण काम है आप विजय मुहूर्त में करिएगा तो कार्यों में अवश्य विजय की प्राप्ति होगी। राहु काल का समय होगा दोपहर बारह बजकर बीस मिनट से दोपहर दो बजकर चार मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है उत्तर दिशा, तो उत्तर दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। आइए अब समझते हैं कि भगवान सूर्य को अर्घ देने से यानी जल देने से क्या-क्या लाभ हो सकता है। देखिए, जब आप भगवान सूर्य को जल देते हैं तो बहुत सारे फायदे हैं। जल देने का विशेष महत्व शास्त्रों में वर्णन किया गया है। श्री सूर्य नारायण को 3 बार अर्घ देकर के प्रणाम करना चाहिए, ये सही तरीका है। अर्घ देने के बाद यानी जल देने के बाद, जल देने से भगवान सूर्य प्रसन्न होते हैं और भक्तों पर कृपा करते हैं, संकटों से भक्तों की रक्षा करते हैं। तो 3 बार अर्घ दीजिए। अर्घ देने के बाद भगवान सूर्य को प्रणाम करिए और जो मन में इच्छा है भगवान सूर्य से निवेदन करिए। तो प्रसन्न होते हैं भगवान सूर्य अर्घ देने से, तो आपकी जो प्रार्थना है उसे अवश्य सुनेंगे और आपकी इच्छा पूरी करेंगे।
भगवान सूर्य की कृपा से, भगवान सूर्य का पूजन करने से, सूर्यदेव को अर्घ देने से आरोग्य मिलता है, यानी रोग दूर होते हैं। इसीलिए कहते हैं ना कि सनलाइट में थोड़ी देर बैठना चाहिए, लेकिन सुबह सुबह की सनलाइट, सुबह जब सूर्योदय होता है उसके पहले एक घंटे बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, उस सनलाइट में बैठना चाहिए। तो ज़्यादा गर्मी भी नहीं लगेगी, ज़्यादा धूप भी नहीं लगेगी, और जो वो सॉफ्ट सनलाइट होती है उसमें बहुत सारी ऐसी रेज होती हैं जो रोगों को दूर करती हैं, तो आरोग्य मिलता है, अच्छी आयु प्राप्त होती है। जब रोग दूर हो जाएंगे तो आयु लंबी होगी, धन मिलता है, तेज मिलता है, यश मिलता है, विद्या की प्राप्ति होती है, पढ़ने लिखने में लोग इंटेलिजेंट होते हैं, वैभव, धन, दौलत, सौभाग्य सब कुछ मिलता है भगवान सूर्य की पूजा करने से, भगवान सूर्य को अर्घ देने से। तो इसलिए प्रतिदिन सूर्योदय से पहले उठ जाइए, स्नान कर लीजिए और जब सूर्यदेव निकलते हैं उस समय सूर्य भगवान को प्रणाम करके अर्घ दीजिए। सुंदरता पाने के लिए और तेज पाने के लिए कि आपके चेहरे में तेज हो, उसके लिए क्या करना चाहिए? देखिए, भगवान सूर्य सबसे तेजस्वी और कांतिमय माने जाते हैं। तो जिन लोगों को सुंदरता चाहिए, चेहरे में तेज चाहिए, उन्हें प्रतिदिन भगवान सूर्य की आराधना करना चाहिए, प्रतिदिन भगवान सूर्य को जल देना चाहिए, उसके बाद सूर्य नमस्कार करना चाहिए। सूर्य नमस्कार करेंगे और भगवान सूर्य को जल अर्पित करेंगे तो आपके चेहरे में तेज रहेगा, आपका जो सौंदर्य है वो भी बढ़ जाएगा, सुंदरता बढ़ जाएगी। भगवान सूर्य की कृपा से और क्या-क्या लाभ होता है, रोग दूर करने के लिए आप क्या करें, सब कुछ बताएंगे आपको। पहले जान लेते हैं मेष, वृष, मिथुन और कर्क राशि का राशिफल। मेष राशि, यात्रा से लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं, रुके हुए काम पूरे होंगे, दिन भर आप किसी कार्य में व्यस्त रहेंगे, किसी भी बात में ईगो दिखाने से बचना होगा। शुभ रंग केसरिया। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। वृष राशि, वृष राशि वालों के खर्चे बढ़ेंगे, परिवार से सहयोग मिलेगा, अचानक कोई अच्छी खबर प्राप्त होगी, आलस्य की वजह से कोई भी काम ना छोड़ें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें।
मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए धन लाभ के योग बन रहे हैं। कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। शत्रु परास्त होंगे। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग हरा। उपाय, किसी गरीब को चावल दान करें। कर्क राशि। कर्क राशि वालों को कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। घर में सुख बढ़ेगा। अधिकारी आपसे खुश रहेंगे। पढ़ाई लिखाई में रुचि बढ़ेगी। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को दूध का दान करें। भगवान सूर्य की विशेष कृपा पाने के लिए क्या करना चाहिए? देखिए, भगवान सूर्य की विशेष कृपा पाने के लिए प्रत्येक रविवार को या महीने के किसी भी शुक्ल पक्ष के रविवार को गुड़ और चावल का दान करें। या तो आप हर संडे को कर लीजिए गुड़ और चावल का दान, या किसी भी महीने की शुक्ल पक्ष के रविवार को अवश्य करिए। अगर आप ये उपाय करेंगे तो भगवान सूर्य की विशेष कृपा आपको मिलेगी और नियमित रूप से तो जल अवश्य देते रहिएगा। जिन लोगों को नौकरी में प्रमोशन चाहिए वो लोग क्या उपाय करें? देखिए, नौकरी में उन्नति के लिए, प्रमोशन की प्राप्ति के लिए नियम बना करके प्रतिदिन भगवान सूर्य को जल अर्पित करिए। रविवार के दिन भगवान सूर्य को गुड़ का भोग लगाएं और मीठा भोजन प्रसाद बनाएं और कम से कम पांच गरीबों को बांटें और स्वयं भी उस प्रसाद को ग्रहण करें। सरकारी कार्यों में सफलता के लिए क्या उपाय करें? देखिए, सरकार को, सूर्य को राजपक्ष अर्थात सरकारी क्षेत्र का कारक ग्रह माना जाता है। प्रतिदिन सूर्योदय से पहले उठ करके स्नान कर लीजिए और भगवान सूर्य को अर्घ दीजिए और इसके बाद ओम घृण सूर्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करें तो सरकारी क्षेत्र के जो कार्य हैं उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। अब वक्त हो गया है सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है लखन कुमार जी का सवाल ले रहे हैं। लखन कुमार जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 11 अगस्त 1999 सुबह नौ बजकर पैंतीस मिनट, शाहजहानपुर उत्तर प्रदेश का जन्म है। इनका सवाल यह है कि इन्हें जॉब कब मिलेगी। लखन कुमार जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी कन्या लग्न की कुंडली है और कर्क राशि है। आपका जन्म आश्लेषा नक्षत्र के द्वितीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी शुक्र की महादशा चल रही है जो नवंबर 2018 से शुरू हुई है और नवंबर 2038 तक चलेगी। और शुक्र की महादशा में चंद्रमा की अंतर्दशा चल रही है जो मार्च 2023 से शुरू हुई है और ये नवंबर 2024 तक चलेगी। तो शुक्र की महादशा में चंद्रमा की अंतर्दशा चल रही है। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं, फिर बताते हैं जॉब का योग कब बनेगा। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये छह नंबर लिखा हुआ है ये है कन्या लग्न, और कन्या लग्न का स्वामी बुध छह डिग्री का बैठा हुआ है ग्यारहवें घर में लाभ स्थान में, और दसवें घर का भी स्वामी यही बुध है जो यहाँ बैठा हुआ है। भाग्य का स्वामी है आपके शुक्र, और शुक्र बारहवें घर में जाके बैठ गया है आठ डिग्री का वक्री होकर के। आपकी कुंडली के हिसाब से अगर आप अच्छे तरीके से प्रयास करेंगे तो नवंबर 2024 से नवंबर 2025 के बीच में जॉब के लिए बहुत अच्छा समय है। इस टाइम पीरियड में आपको जॉब मिल जाएगी। अभी आपको जो जॉब मिल जाए उस जॉब को पकड़ लीजिए, फिर जब ये टाइम आएगा नवंबर 2024, उस समय आप अच्छी जॉब में स्विच कर लीजिएगा। तो समय ऐसा है कि जो काम मिले उसको पकड़ लीजिए, फिर इसके बाद नवंबर 2024 से अच्छा समय है, उसमें आपको और अच्छी जॉब मिल जाएगी, आपकी मनपसंद की जॉब मिल जाएगी। तो अभी जो काम मिले उसको शुरू कर दीजिए। उपाय क्या करना है, उपाय नोट करिए। पहला उपाय, प्रतिदिन भगवान गणेश की पूजा करिए। गणेश जी को हरी दूब घास चढ़ाइए, फूल चढ़ाइए, तिलक लगाइए, आरती करिए और प्रार्थना करिए कि आपको अच्छी जॉब मिले। और बुधवार के दिन बेसन के लड्डुओं का भोग लगाकर गरीबों को प्रसाद बांटिए। एक उपाय ये करना है। दूसरा उपाय, प्रतिदिन दुर्गा चालीसा का पाठ करें और माँ दुर्गा से अपनी इच्छा का निवेदन करें। ये दो उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी स्थितियां आपके अनुकूल बन जाएंगी और आपकी इच्छा पूरी होगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात सिंह राशि की। सिंह राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा, यात्रा से लाभ होगा, मित्रों के सहयोग से काम बनेंगे, सेहत ठीक रहेगी। शुभ रंग मरून। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। कन्या राशि, कहीं दूर से शुभ समाचार मिलेगा। अपना व्यवहार नम्र रखें, लोगों से मिलते समय अहंकार ना दिखाएं। सेहत को लेकर चिंता रहेगी। शुभ रंग हरा। उपाय, गौ माता को हरा चारा खिलाएं। तुला राशि, व्यापार में लाभ होगा। किसी काम को लेकर नए लोगों से मुलाकात होगी। कोई ऐसी बात ना कहें जिससे आपके मान सम्मान पर असर पड़े। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। वृश्चिक राशि, गुस्से को कंट्रोल में रखना होगा। बिना सोचे समझे धन खर्च ना करें। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। लोगों से बहुत ज्यादा आशा ना करें। शुभ रंग बादामी। उपाय, किसी गरीब को हरे फल दान करें। आइए जानते हैं भगवान सूर्य की विशेष कृपा पाने के लिए रविवार के दिन क्या नहीं खाना चाहिए। देखिए, यदि आप चाहते हैं कि सूर्य देव की विशेष कृपा मिले तो रविवार के दिन तेल से बनी हुई चीजें और नमक का सेवन ना करें। रविवार को एक समय ही भोजन करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। हृदय रोग अगर परेशान कर रहा है तो उससे राहत के लिए क्या उपाय करें? देखिए, इसके लिए प्रतिदिन भगवान सूर्य का पूजन करिए, सूर्य देव को अर्घ दीजिए और अपने मात, अपने पिताजी का विशेष रूप से सम्मान करिए, तो भगवान सूर्य प्रसन्न होंगे और रोग दूर होगा। अब वक्त हो गया है एक और सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है विपिन श्रीवास्तव। विपिन श्रीवास्तव जी आपका सवाल ले रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा।
विपिन जी की डेट ऑफ बर्थ है 9 मार्च उन्नीस सौ संतानवे, शाम को 6 बजे, दिल्ली का जन्म है। इनका सवाल है कि मैरिज कब होगी। विपिन जी, जो आपने डेट ऑफ बर्थ बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी सिंह लग्न की कुंडली है और मीन राशि है। आपका जन्म पूर्व भाद्रपद नक्षत्र के चतुर्थ चरण में हुआ है। इस समय आपकी बुध की महादशा चल रही है जो जनवरी 2018 से शुरू हुई है और जनवरी 2035 तक चलेगी। और बुध की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा चल रही है जो जून 2021 से शुरू हुई है और ये अप्रैल 2024 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 5 नंबर लिखा हुआ है ये है सिंह लग्न, और सिंह लग्न का स्वामी सूर्य सातवें घर में बैठा है 25 डिग्री का। इसके साथ ही शुक्र 19 डिग्री और बुध 23 डिग्री का बैठा हुआ है। आपकी कुंडली के हिसाब से आपकी मैरिज का समय चल रहा है और यदि प्रयास किया जाए तो अभी से लेकर के और फरवरी 2025 तक मैरिज का योग बना हुआ है और इस दौरान आपकी शादी हो जाएगी। उपाय क्या करना है, उपाय नोट करिए। पहला उपाय है, हर शनिवार के दिन कम से कम 8 गरीबों को खाने की चीजें दान करें और उसमें एक आइटम मीठा अवश्य रखें। दूसरा उपाय, नमः शिवाय नमः शिवाय इस मंत्र का 11 माला प्रतिदिन जाप करें और भगवान शिव से प्रार्थना करें कि जो मैरिज में बाधाएं आ रही हैं वो दूर हों और आपकी अच्छी शादी हो जाए। ये उपाय करना शुरू करिए, भगवान की कृपा से जल्द ही आपकी इच्छा पूरी होगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि की, और फिर उसके बाद बताएंगे आज आपके लिए क्या है खास उपाय। धनु राशि, आपके लिए धन लाभ के योग बन रहे हैं। बड़े फैसले करने का वक्त है। छोटी-छोटी बातों को लेकर दुखी ना हो, अपने काम में मन लगाएं। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को पीले फल दान करें। मकर राशि, प्रॉपर्टी खरीदने की योजना बनेगी। अपने मनोबल को ऊंचा रखें, किसी काम में पीछे ना रहें। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग बैगनी। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं।
कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों का पराक्रम बढ़ेगा, काम में सफलता मिलेगी। मन की बात कहने में संकोच ना करें। लंबी दूरी की यात्रा आज ना करें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मीन राशि। मीन राशि वालों की मन की परेशानी दूर होगी। धन लाभ के रास्ते बनेंगे। नौकरी में उन्नति के योग हैं। कोई काम कल पर ना टालें। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को मीठे फल दान करें। अब वक्त है आज के उपाय का। समाज में मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति के लिए क्या उपाय करें? देखिए, यदि आप चाहते हैं कि आपको समाज में मान प्रतिष्ठा मिले तो सूर्य देव को प्रतिदिन अर्घ दें। ओम ह्राम ह्रीम ह्रोम सह सूर्याय नमः, इस मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। ये उपाय करना शुरू करिए, भगवान सूर्य की कृपा से मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति आपको होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।